Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके नेट के एग्जाम्स के लिए। पेपर वन से रिलेटेड जो है इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको कराए जा रहे हैं, जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन को जो है एक्सप्लेन किया जाता है। अगर ऐसी वीडियोस आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करा करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। पेपर वन की अगर आप टॉपिक वाइज वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो N T A net paper one के नाम से हमारी प्लेलिस्ट है, आप वहां जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो के ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप हमारी सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी है तो उसे आप ज़रूर देखें ताकि पेपर वन से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट हैं आपके अच्छे से क्लियर हो सकें। और ये जो वीडियोस हैं ये सारी की सारी रिवीजन वीडियोस हैं जिसमें मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसे भी फॉलो करें और वीडियो को एंड तक देखा करें, ठीक है। और जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ वीडियो में तो कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताया करें। क्वेश्चन ये है आज का कि निम्न में से कौन सा गुणात्मक अनुसंधान का हिस्सा नहीं है, ठीक है। गुणात्मक अनुसंधान का हिस्सा नहीं है पूछ रहा है। तो देखिए, प्रत्यक्ष अवलोकन इसका हिस्सा होता है, गहन साक्षात्कार भी होता है, व्यक्तिगत अध्ययन भी होता है, लेकिन सर्वेक्षण नहीं होता, ठीक है। तो सही आंसर हो गया सर्वेक्षण, ऑप्शन नंबर डी। क्योंकि जो सर्वेक्षण होता है ये मात्रात्मक जो अनुसंधान होता है, मात्रात्मक अनुसंधान, ठीक है, उसका हिस्सा है मात्रात्मक अनुसंधान का, ठीक है। और एक होता है कार्यात्मक अनुसंधान, ठीक है। जो कार्यात्मक अनुसंधान होता है ये आ, किसी घटना विशेष या किसी समस्या विशेष से जुड़ा हुआ अनुसंधान होता है, ठीक है, कार्यात्मक अनुसंधान। तो इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसंधान की विशेषता है, ठीक है, विशेषता है। स्पेशल मैंने वीडियो बनाया था अनुसंधान की विशेषता के ऊपर, जिसमें मैंने सारे के सारे जो है एक्सप्लेन किए थे आपको। तो इसका सही जो आंसर होगा, देखें, वस्तुनिष्ठता ये अनुसंधान की विशेषता है, विश्वसनीयता ये भी है, वैधता भी है। तो सही आंसर क्या हो गया, option number D. Option number D, उपयुक्त सभी जो हैं अनुसंधान की विशेषता हैं। और भी कई प्रकार की जो है विशेषता हैं, जैसे कि निश्चयात्मक या निश्चयात्मकता और अनुसंधान चक्रीय, ठीक है, अनुसंधान चक्रीय या चक्र कह सकते हैं हम लोग इसे, तार्किक या तार्किकता और अनुभवात्मक ये सभी जो है अनुसंधान की विशेषताएं, ठीक है। ये चार भी आपको जो है लिख लेना है या फिर याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है कि क्रियात्मक अनुसंधान वास्तविक संसार की कार्य पद्धति में हस्तक्षेप है और ऐसे हस्तक्षेप के क्या प्रभाव रहे, इस इन उनकी गहन समीक्षा है। ठीक है, एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूं कि ये किसने कहा है कि क्रियात्मक अनुसंधान वास्तविक संसार की कार्य पद्धति में हस्तक्षेप है और ऐसे हस्तक्षेप के क्या प्रभाव रहे, उनकी गहन समीक्षा करना ही जो है क्रियात्मक अनुसंधान है। ऐसा किसने कहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, हेल्से या भी आएगा यहाँ पर, हेल्से महोदया जो हैं इन्होंने इस प्रकार की परिभाषा दी है क्रियात्मक अनुसंधान पर। ठीक है, और क्रियात्मक अनुसंधान की हम बात कर रहे हैं तो हमें जो है इसकी प्रक्रिया भी पढ़ लेनी चाहिए। ठीक है, तो प्रक्रिया मैं बता दूं, क्रियात्मक अनुसंधान की चार स्तर होते हैं या कहें चार प्रक्रियाएं होती हैं। एक होता है नियोजन, दूसरा होता है क्रियान्वयन, फिर है विकास उन्मुख, ठीक है, विकास उन्मुख, और फिर है चिंतन। ये चार जो है सोपान कह सकते हैं इन्हें, ये क्रियात्मक अनुसंधान के सोपान है। पहला मैं बता दूं, नियोजन सोपान, क्रियान्वयन सोपान और विकासोन्मुख सोपान और चिंतन सोपान। ठीक है, तो ये पैड जो है मेरा राइटिंग पैड, इसमें थोड़ी सी जो है खराबी है जिसके कारण राइटिंग जो है सही से नहीं आ पा रही है। ठीक है, तो नया खरीदेंगे तो ये और सही से लिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है असंभव्यता, ठीक है ना, या मान आएगा असंभवता, अंक की बिंदु आएगी यहाँ पे, ठीक है, असंभव्यता न्यायदर्श में कौन सा शामिल है? ठीक है, न्यायदर्श यानी यहाँ पर बात की जा रही है सैम्पलिंग की, ठीक है, सैम्पलिंग की यहाँ बात की जा रही है। तो इसका जो सही आंसर है वो देखें, एक होता है संभव्यता यानी प्रोबेबिलिटी जिसे हम कहते हैं, ठीक है, इंग्लिश में संभव्यता, एक होता है संभव्यता न्यायदशा या न्यायदर्श, एक होता है असंभव्यता न्यायदर्श। तो असंभव असंभव्यता न्यायदर्श में आता है कोटा न्यायदर्श और आकस्मिक न्यायदर्श, स्नोबॉल न्यायदर्श। ठीक है, ये तीनों आते हैं, तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, किसमें आते हैं ये? असम असंभव्यता न्यायदर्श में आते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आपसे पूछ ले संभव्यता न्यायदर्श में कौन कौन से आते हैं, तो इसमें आपको जो याद रखना है वो रखना है सरल यादृच्छिक न्यायदर्श। ठीक है, ये पहला, और दूसरा है स्त्रीकृत स्तरीकृत न्यायदर्श और तीसरा है समूह न्यायदर्श न्यादर्श, ठीक है। तो तीनों जो है आपको याद रखने हैं। ये किस में आते हैं? तो ये आते हैं संभव्यता न्यायदर्श में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण का मुख्य उद्देश्य है? ठीक है, जैसे समूहों को सुचारू संचालन, समूहों के सुचारू संचालन, प्रेरणा और मनोबल, शिक्षा और कक्षा अनुदेश के लिए। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है, उपयुक्त सभी। ठीक है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य प्रणाली के आधार पर कंप्यूटर को कितने वर्गों में बांटा गया है? ठीक है, कार्य प्रणाली के आधार पर कंप्यूटर को कितने वर्गों में बांटा गया है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तीन वर्गों में बांटा गया है। ठीक है, तीन वर्गों में बांटा गया है। कौन कौन सा? तो इंग्लिश में बता देता हूं, ठीक है, एनालॉग और डिजिटल और हाइब्रिड। ठीक है, और हिंदी में मैं अगर आपको बताऊं तो हिंदी में इसे कहेंगे अनुरूप, ठीक है, और फिर अंकीय और संकर, ठीक है, संकर। तो इस तरीके से तीन वर्गों में बांटा गया है कार्य के आधार पर कंप्यूटर को। ठीक है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? तो चार्ल्स बेबेज ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा डोमेन नेम नहीं है? डोमेन नेम नहीं है। तो देखिए इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, जबकि हैशटैग सर जो है ये डोमेन नेम नहीं है, जबकि dot G O V, dot E D U और डॉट सी ओ एम ये सारे के सारे डोमेन नेम है। तो जो डॉट कॉम है ये कॉमर्शियल वेबसाइट का डोमेन नेम है, डॉट ई डू जो है वो एजुकेशनल वेबसाइट का डोमेन नेम है, जबकि डॉट जी ओ वी जो है यानी ये गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट वेबसाइट का डोमेन नेम है। जबकि यहाँ पर देखें हैशटैग करके एस सी आर दे रखा है, ये डोमेन नेम नहीं होता। ठीक है, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और भी कई प्रकार के होते हैं डोमेन नेम, जैसे M I L, dot M I L जहाँ पे लगा हो यानी कि वो मिलिट्रियल वेबसाइट का डोमेन नेम है, जहाँ पर डॉट सी ओ लिखा हो यानी कि किसी कंपनी का डोमेन नेम है, डॉट ओ आर जी लिखा हो तो इसका मतलब है कि वो जो डोमेन नेम है वो किसी संगठन से जुड़ा हुआ है। ठीक है, सो इतना जो है आपको याद रखना है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी गैस समताप मंडल में मानव रक्षक मानी जाती है? तो सही आंसर है option number B, ozone gas. O three gas जो है ये मानव रक्षक गैस मानी जाती है समताप मंडल में, जो हमें पराबैंगनी किरणों से बचाती है। ठीक है, सो, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और बेल आइकन जरूर दबाएं। बेल आइकन पे जब आप क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन आते हैं, तो उसमें ऑल पे क्लिक करें ताकि जब जब हम वीडियो डालें तब तब आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। So thanks for watching this video.